भाजपा की नीता प्रतीपक्ष वीजेंडर गुपता ने दिल्ली सरकार पर गंबीर आरोप लगाते हुए कहा कि दिल्ली सरकार नहीं एक साल में लग बग एक लाग बच्चों को फेल कर दिया है और उन्हें स्कूलों से भी निकाल दिया गुपता ने आरोप लगाते हुए कहा कि दिल्ली सरकार का जो शिक्षा मॉडल जिसे वर्ल्ड क्लास बताया क्या है वो पूरी तरह से विफल साबित हुआ है इसके विरोध में भाजपाट 23 नवंबर को दिल्ली सरकार के शिक्षा मॉडल के खिलाफ धरना प्रजेशन करेगी और अपनी बात जारी रखेगी। प्रजपाट 23 24 के बजट में जो एक्षुल खर्चा हुआ है वो मैंने आपको बताया 16,575 क्रोड रुपया और एवरेज एक बच्चे पर 63,000 रुपया पर यह खर्च किया जारा है लेकिन डिजर्ट क्या है एक लाग बच्चे तो नभी में फेल हो गया जबकि 63,000 रुपय में पर बच्चे पर खर्च किया जारा है अब मैं आपको ग्यार्वी का परिणा बताता हूं इसका बाइस तेइस में ग्यार्वी में 54,75 बच्चे फेल हो गए और 23,24 में जो बच्चे फेल हुए उनकी संचा 51,914 यानि कि लगबक एक लाग बच्चे नभी में फेल हो गए लगबक 50,000 बच्चे जारीवी में फेल कर दिये गए और फिर कहते हैं कि हमारा रिजल्स बहुत अच्छा है तो पहला जो इनकी बोल खुल में जो एडुकेशन की जो दिल्ली के अंदर इसकती है उसमें जो बच्चे फेल हो रहे हैं फेल किये जा रहे हैं और फेल होने के बाद इन तमाम बच्चों को स्कूल से निकाल दिया है यानि यह आउट आउप स्कूल हो गए और इनको ओपन स्कूल में दागला करने के लिए हम दवाव डाला दिया मुझे बताते में तकलीव हो रही है कि दिल्ली की सरकार ने इन प्रतिवा विद्यालों को बंद करने का फैसला ले दिया है उनतिस इस्कूलों को प्रतिवा विद्यालों को राज किये प्रतिवा विकास विद्याले दिल्ली सरकार का फैसला है उनको बंद करने का और जटी साथवी आठवी नौवी दश्वी सारी कौसित खतम कर दी गये कि त्यार्वी और बार्वी का एक बैट इस साल निकल जाएगा और यार्वी वाले बार्वी में आ जाएंगे तो उनी वांग सिस्टम के साथ दिली के लिए दिली के लोगों के लिए चान थी उसको खतम कियाने हैं